Poco F5 के लिए HyperOS का सेकेंड अपडेट आ गया है, जो कि है हमारा 1.0.5। फर्स्ट अपडेट का मैंने वीडियो दे दिया था, फीचर्स, बैटरी और फुल रिव्यू वगैरह भी, लेकिन वो रोल बैक हो गया है क्योंकि अभी तक किसी को मिला नहीं है। और सेकेंड अपडेट आ गया जो कि 1.0.5 है और इसमें परफॉर्मेंस तो रियल में इंप्रूव किया गया है क्योंकि मैंने आपको वीडियो दिया था, बट बैटरी कैसा है और बाकी चीज़ें कैसे देखने को मिलती है उसकी सारी जानकारी मैं यहाँ पे आपको जो देने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और चेकआउट करते हैं पूरा बैटरी डिटेल 1.0.5 का। और आप यहाँ पे देख सकते हो कि मेरा जो बैटरी है वो 1% आ चुका है, बस यहाँ पे ऑफ होने वाला है। तो इसे ऑफ होने देते हैं, उसके बाद चार्जिंग पे लगाते हैं और देखते हैं जीरो से हंड्रेड कितने टाइम में होता है। मैंने बिहाइंड द सीन भी चेक कर रखा है जो कि ऑफ कंडीशन में था, बट ऑन कंडीशन में क्या है उसका भी रिजल्ट यहाँ पे देख लेते हैं। यहाँ पे फ़ोन बस ऑफ होने वाला है पाँच छः सेकंड के अंदर। उसके बाद हम इसे डालेंगे चार्जिंग पे और देखेंगे हमारा चार्जिंग टेस्ट वगैरह। यहाँ पे मैंने जो अडप्टर को भाई पावर सप्लाई से कनेक्ट कर दिया है, बस यहाँ पे कनेक्ट करने की ज़रूरत है। और हमारा फ़ोन अब यहाँ पे कम्प्लीटली हो चुका है स्विच ऑफ। और यहाँ पे मैं सेकेंड फ़ोन के अंदर टाइमर भी लगा देता हूँ ताकि हमें जो एक प्रॉपर आइडिया लगे हर एक चीज़ का, जैसा कि मैं आपको अक्सर बताता हूँ। और पिछला वाला जो अपडेट था 1.0.5 उससे भी हम यहाँ पे टाइमिंग को कंपेयर करते हुए चलेंगे ताकि आपको आइडिया लगे कि पिछला और अगले में यानी जो अभी का अपडेट है उसमें कितना डिफरेंट हमें देखने को मिलता है। तो बस अब हमें क्या करना है, यहाँ पे इसे करना है कनेक्ट और यहाँ पे पावर तो दिया हुआ है और इसे कर देते हैं स्टार्ट। तो देखते हैं ये जीरो परसेंट शो करता है या वन परसेंट। उसके बाद टेन परसेंट होने के बाद हम इसे ऑन करेंगे। तो यहाँ पे जीरो परसेंट ही है यानी ब्लैंक है। कुछ देर में ये वन जाएगा, उसके बाद जैसे टेन और इलेवन होता है इसे ऑन कर देंगे। तो थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। तो यहाँ पे भाई फोर मिनट हो चुका है और हमारा जो बैटरी है वो इलेवन परसेंट आ गया है। तो फिलहाल हम इसे कर लेते हैं ऑन और उसके बाद रियल लाइफ टेस्टिंग हमारी स्टार्ट हो जाएगी, क्योंकि ऑफ कंडीशन और ऑन कंडीशन में ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है, मुश्किल से दस मिनट और पाँच मिनट का ही सम टाइम डिफरेंट देखने को मिलता है। बट हम लोग रियल लाइफ ज़्यादा प्रीफर करते हैं क्योंकि भाई कोई भी अपने फ़ोन को ऑफ करके थोड़ी ना चार्ज पर डालता है, ना ही नेट यूज करना बंद करता है, ना ही कॉल मिस करना चाहता है, ना ही नोटिफिकेशन वगैरह। इसलिए तो ऑन में ही हम लोग चार्जिंग पे लगाते हैं, है ना। आप भी ऐसा ही करते हो। और देखो यहाँ पे आ गया पावर्ड बाय Xiaomi Hyper OS और ये हमारा फ़ोन भी यहाँ पे काफ़ी क्विक है जो ऑन हो चुका है। और यहाँ पे मेरा ए ओ डी भी फिलहाल तो ऑन नहीं है, बट सिम कार्ड डाला हुआ है, लेकिन जैसे रियल लाइफ डेली यूज होता है हमारा सेम उसी तरीके से हम यहाँ पे सारे काम है जो करने वाले हैं। तो मैंने ऑन कर दिया है और फिलहाल फिलहाल यहाँ पे ए ओ डी जो है वो भी मैं यहाँ पे ऑन कर देता हूँ क्योंकि भाई जैसे होता है सेम वैसा ही हम यहाँ पे काम करने वाले हैं, इसमें कोई डिफरेंट नहीं होगा। यहाँ पे हमारा ये हो चुका है। अब आते हैं हम अपने कहाँ पे, तो बैटरी के ऊपर। तो यहाँ पे हमारा फोर्टीन परसेंट हो चुका है। अब इसे कर देते हैं फिलहाल लॉक।
एक साथ कई सारे काम हैंडल करने पड़ते हैं ना, तो ये सारी गड़बड़ियाँ होती है। तो मैं तो सोचा था कि हर पंद्रह मिनट में आपको शो करता चलूँगा, बट क्या करें बत्तीस मिनट हो गया है। बट मैंने यहाँ पे टाइम लैप्स लिया है जो कि आपको दिखाई देगा सोलह मिनट का और एक है जो तीस मिनट का। यहाँ पे मैं आपको स्क्रीनशॉट दिखा देता हूँ कि सोलह मिनट में हमारा जो बैटरी कितना चार्ज हुआ था, क्योंकि मैंने यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले लिया है। तो ये है हमारा सोलह मिनट में चार्ज हुआ 47%, जो कि काफ़ी अच्छा स्पीड है। और यहाँ पे जो मैंने पिछला जो कि है हमारा 1.0.3, उसमें जब मैं 15 मिनट पे वो भी ऑफ कंडीशन में टेस्ट किया था तो मैं भी आपको दिख नहीं रहा होगा, लेकिन यहाँ पे जो बैटरी परसेंटेज है वो है 47 का ही 47। तो यहाँ पे ऑन कंडीशन और ऑफ कंडीशन में ज़्यादा फर्क नहीं है। यहाँ पे बस 16 मिनट हुआ था और ये ऑफ कंडीशन में 15 मिनट में 47 गया, जो कि काफ़ी अच्छा लगा मुझे। वहीं पे 30 मिनट पे बात करें कितना हुआ हमारा चार्ज, तो वह हमारा 80% के आसपास का, जो कि अभी काफ़ी अच्छा है। और अभी कंटिन्यू हमारे चार्जिंग टेस्ट है जो चल रही है और अभी 85 हो चुका है। तो इसे फिलहाल मैं लॉक करता हूँ और जो मैंने यहाँ पे वीडियो आपको दिखा रहा हूँ उसमें दिखाता हूँ कि कितना कितना हमें देखने को मिला। तो यहाँ पे ये है हमारा थर्टी मिनट का, जो कि मैंने अभी खुद चेक किया है, मैंने यहाँ पे टेस्ट डाला नहीं, लेकिन यहाँ पे जो बैटरी परसेंटेज है वो हमारा एटी फाइव परसेंट है। और यहाँ पे जो थर्टी मिनट था उस पर मैंने आपको दिखाई था ही कितना हमें देखने को मिला। एक बार मैं फिर से यहाँ पे दिखा देता हूँ क्योंकि मैं खुद ही भूल गया हूँ। तो यहाँ पे हमें देखने को मिला था 80। तो यहाँ पे हमारा जो 85 है जो कि ऑफ कंडीशन में था 30 मिनट में, और यहाँ पे ऑन कंडीशन में हमारा 80 है 30 मिनट में, यानी 5% का डिफरेंट आ गया है ऑन एंड ऑफ कंडीशन में। और देखते हैं फुल चार्जिंग होते होते कितना टाइम ये लगा लेता है। 45 मिनट कंप्लीट हो चुका है, या फिर यूँ कह लो कि यहाँ पे 46 मिनट। और बैटरी जो हमारा आया है वो है 97%, जो कि ओवरऑल काफ़ी अभी सही चल रहा है। बट देखते हैं 100 होने में कितना यह टाइम लेता है और पिछली बार कितना लिया था वो भी मैं आपको यहाँ पे दिखा दूंगा, सो डोंट वरी। तो भाई फाइनली हमारा फ़ोन चार्ज हो चुका है जीरो से 100% 52 मिनट के अंदर, जो कि काफ़ी सही है। और इसे अगर हम कंपेयर करें वही ऑफ कंडीशन वाला चार्जिंग टेस्ट और साथ साथ जो कि हमारा 1.0.3 था उससे, तो यहाँ पे भाई सिर्फ और सिर्फ आप देखो कि सिर्फ दो मिनट का ही यहाँ पे हमें जो गैप देखने को मिलता है वो भी ऑफ कंडीशन में, क्योंकि बीच में 5% का गैपिंग था जो कि आपने देखा। बट यहाँ पे फुल चार्ज होते होते सिर्फ और सिर्फ दो मिनट का ही यहाँ पे बचा है, ज़्यादा कुछ डिफरेंट यहाँ पे हमें देखने को नहीं मिला। तो ऑफ कंडीशन हो या ऑन कंडीशन हो ज़्यादा फर्क यहाँ पे नहीं पड़ता, जो कि ये देखे काफ़ी सही लगा है। लेकिन वहीं पे बात करते हैं Standby battery ड्रॉप की, क्या कितना हमें कैसे देखने को मिलता है। बट पहले मैं इसका एक फ़ोटो ले लेता हूँ ताकि फुल रिव्यू में ये आपके काम आ सके। तो आते हैं हम सिंपल अपने गैलरी के ऊपर, ठीक है। Standby battery ड्रॉप की बात करें तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये हमारा 14% और जब मैं मॉर्निंग में चेक करता हूँ तो ये आता है हमारा 8%। तो यहाँ पे 14 से डायरेक्ट 8 आ जाता है, जहाँ पे आप देखो ये 6% का बैटरी ड्रॉप हमें देखने को मिला, वो है टेन आवर्स थर्टी नाइन मिनट, यानी इलेवन आवर्स से कम का टाइमिंग Standby का सिंगल सिम डला हुआ है और 6%। इस बार का बैटरी ड्रॉप थोड़ा ज़्यादा देखने को मिला, I don't know why इतना ज़्यादा क्यों है, बट देखते हैं लॉन्ग यूजेज के बाद इसमें इंप्रूवमेंट आता है या नहीं। तो ये चीज़ मुझे थोड़ा ख़राब लगा। अभी पिछले अपडेट की बात करें जो कि 1.0.3 था, तो उस पर आप यहाँ पे देखो है कि हमारा है जो सिर्फ और सिर्फ 3% का बैटरी ड्रॉप गया है, वो है 11 आवर्स के अंदर। तो इस बार का बैटरी ड्रॉप हमें डबल देखने को मिला, जो कि ये चीज़ मुझे थोड़ी सी अच्छी नहीं लगी है। और पिछले वाले में परफॉर्मेंस डाउन था, जिस वजह से बैटरी में थोड़ा सा इंप्रूवमेंट था, बट इस बार परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा देखने को मिला है, तो बैटरी थोड़ा ज़्यादा ड्रॉप होते हुए नजर आया है। वहीं पर हम बात करते हैं अपने बूट टाइमिंग का कि हमें बूट टाइमिंग कितना देखने को मिलता है, जो कि पिछले वाले में ओनली ऑन 18 सेकेंड का हमारा बूट टाइमिंग देखने को मिल रहा था। तो फिलहाल मैं अपने फ़ोन को करता हूँ स्विच ऑफ। यहाँ पे फ़ोन स्विच ऑफ हो गया है और इसे मैं कर लेता हूँ रीसेट। अब यहाँ पे मैं पावर बटन प्रेस करूँगा, जैसे लाइट अप होगा मैं यहाँ पे स्टार्ट कर दूंगा। देखते हैं कितना टाइम हमारा लगता है बूट होने में। तो पिछला जो था हमारा ओनली ऑन 18 सेकेंड था, जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, बट अभी का देखते हैं कितना लगता है। यहाँ पे फिर मैं वही कहूँगा कि 18-17 सेकेंड के आसपास लगा, यानी बूट टाइमिंग जो है सेकंड वो सेम टू सेम है, कोई खास यहाँ पे बिग डिफरेंट हमें देखने को नहीं मिला। और चार्जिंग भी सिमिलर देखने को मिल रहा है, कोई खास बिग डिफरेंट नहीं है। लेकिन बैटरी ड्रॉप में थोड़ा सा एक्स्ट्रा यहाँ पे ड्रॉप देखने को मिला Standby, जो कि मुझे उतना अच्छा नहीं लगा। वहीं पे अगर Screen on timing की बात करें, हमारा Screen on time कितना देखने को मिला है, तो इसमें ह्यूज ड्रॉप आ चुका है। जी हाँ, परफॉर्मेंस इंक्रीज होता है तो बैटरी ज़्यादा खाता है, और वैसे भी HyperOS में battery backup MIUI 14 जितना तो नहीं मिल रहा है। आप यहाँ पे देखो कि हमारा जो बैटरी ड्रॉप गया है वो है हमारा टू आवर्स फोर्टी फाइव मिनट का Screen on timing और 1% का बैटरी गया है, जो कि ये मुझे उतना ज़्यादा अच्छा नहीं लगा जितना कि HyperOS 1 वाले अपडेट में था। तो मैं आपको दिखाता हूँ पिछले अपडेट में हमें क्या देखने को मिला था। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये है हमारा सेकेंड स्क्रीनशॉट या डिटेल जो कि HyperOS 1.0.3 का था, जिसमें हमें 4 आवर्स का Screen on time देखने को मिला था, जिससे ये सीधा ड्रॉप होके आ चुका है करीब करीब 3 आवर्स के आसपास का Screen on timing, यानी 1 घंटे से ऊपर का ज़्यादा बैकअप यहाँ पे घट चुका है हमारे इस सेकेंड HyperOS update के अंदर। स्टेबिलिटी तो इम्प्रूव करी गई है, लेकिन बैटरी यहाँ पे ह्यूज ड्रेन देखने को मिल रहा है, जिसकी वजह से मैं भी आप काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे निराश होने वाले हो इस सेकेंड HyperOS update को लेके। I don't know Xiaomi की टीम आखिर कर क्या रही है कि इतना ज़्यादा बैटरी ड्रॉप हो कैसे रहा है। भाई यहाँ पे ये लोग काया पलटने वाले थे MIUI का, बट अभी भी हाल वही देखने को मिल रहा है, जहाँ पे बैटरी से रिलेटेड कोई भी इंप्रूवमेंट अभी तक नज़र नहीं आया, उल्टा काफ़ी ज़्यादा ड्रेनिंग यहाँ पे बढ़ चुकी है। आपने अगर ये अपडेट किया है 1.0.5 का, तो आप कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको बैटरी कैसा मिल रहा है, क्योंकि मैंने कुछ और लोगों का कमेंट देखा है कि बैटरी ड्रॉप काफ़ी ज़्यादा है, जबकि परफॉर्मेंस रिलेटेड मुझे कोई शिकायत यहाँ पे देखने को नहीं मिला। बस यही था डिटेल बैटरी से रिलेटेड हमारे HyperOS का। आप अपना ओपिनियन जरूर शेयर करना और मैं इसका फाइनल रिव्यू जल्द ही लेके आऊँगा कि इसे अपडेट करना चाहिए या नहीं। फिर भी इस बैटरी के वीडियो से ही आपको अच्छा किया हुआ इस अपडेट के बारे में, और ये अभी तक पब्लिक रिलीज नहीं हुआ है तो थोड़ा सा आपको टाइम लगेगा इसे अपने अपडेटर में शो होने में, तो आप वेट कर सकते हो या फिर रिनेम मेथड फॉलो कर सकते हो या फिर इसे आप Twr से भी फ्लैश कर सकते हो। उससे रिलेटेड गाइड वीडियो आपको मेरे चैनल पे और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको जो मिल जाएगा। सो मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, tata bye bye. और ये जो सेटअप है ना, इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो दे रखा है पोको विजेट्स के नाम से, आप चाहो तो चेक कर सकते हो।